आपको बहुत बहुत स्वागत है आपका सी अन्विजी बजार पर और अबिसली सबसे पहले जो माइल स्टोन सर हमने हासिल किया है उसके बारे में हम चर्चा की शुरुआत करते हैं तो नए स्टोर्स डेफिनेटली वन-फिफ्टी-3 सो-far हमने देखा है कि उखने अपने जो आड किये थे किस प्रकार से देख रहे हैं इसको और जो अच्विमेंट्स अपने सो-far किया है उसको कैसे देख रहे हैं जो हमारे टागेट्स थे यू स्टोर एडिशिन के उसमें कि तो हमने हाली में देखा था कि बड़े ब्लॉग डील वगेरा में major exchanges जो है वो holding patterns वगेरा में हुए हैं तो क्या मेरा basically question यह रहेगा कि क्या existing जो investors है कुछ entry exit वगेरा के लिए आपको कुछ बात हुई है नहीं या investors जो है वो किस प्रकार से stake का यहां पर लेने की कोशिश में है sure sure so हमारे company में जैसे आपको मालूम है हम दो साल पहले ही list कुछते हैं उससे बहुत पहले से private equity investors company में माचुद है और private equity investors का यही रहता है कि जब company listed नहीं ही हो तो करीदेंगे बाद में listing के time और listing के बाद में थोड़ा-थोड़ा करके निकलना पड़ता है उनको क्योंकि उनका mandate ही private company में रहने का है so ऐसा ही हमारे पास दो बड़े private equity investors थे एक तो प्रेम जी इन्वेस्ट और दूसरा वावग पिंकस इनका दोनों का roughly around 32% stake था वो अभी दो साल होगे almost हमारा 18-19 months हुआ so अभी वो थोड़ा करके stake बेचे है और हमारा भी यही प्रयास था कि कुछ अच्छे बड़े well-known public market में जो invest करते हैं और जो long only kind of investing करते हैं जो जादा दिन तक फूल करते हैं वो ऐसे investors को हमारे को company मे ला रहा था तो यह manage कर रहा था वी this got managed by यह दो investors they have sold to some very large investors like GIC, Steadview and Nippon and Fidelity यह सब investors हम को हम लाने के लिए और private equity वालों को थोड़ा liquidity देने के लिए a transaction करवाय थे so उसी के कारण यह block deal work but this is business as usual मेरे हिसाब से okay definitely so ऐसे कोई और कोई meet आपके lined up है ऐसे कोई major आपको लग रहा हो अभी फिलाल अभी बेचने वाले तो अभी कोई नहीं है मेरे हिसाब से okay but market में मिलेगा जो investors है वो लोग खरिते जाएंगे उतना तो sure है so I don't think major investors in सब के बाद महीं ही हूं I'm not selling and neither is Premji and Warburg right now so they will exit over a period of time but not right now so it's going to be a long time before with it they do that definitely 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 sir इसके अनवा फार्मा इंडिस्ट्री में हम देख रहे हैं बहुत सारी बात है आजकल चल रही है obviously confirmed news की तो हम भी सब लोग वेट कर रहे हैं लेकिन ऐसी चर्चाह चल रही है कि consolidation हो या major group जो है वो एक दूसरे के साथ जुने आगे बढ़े हैं इन सब के लिए भी बहुत सारी चर्चाह चल रही है आपके sales वगरा पर इसका कोई असर होता है नहीं होता है उनके share में या आपके वहाँ पर जो भी sales होती है उसके उपर किस प्रकार से focus आप रखते हैं मेरे हिसा में तो यह consolidation होना ही था इंडिया की country है जहां पे hundreds of companies है I mean अगर आप US या UK गए तो आपको मालम पड़ेगा कि hardly big five या big seven या big eight रहेंगे main जो pharma companies है अपने पास यह जो है तो top 50 top 100 तक भी list जलते रहे है so 100% sure और consolidation तो होना ही था हुआ हो रहा है करके सुनने में सुनने में हारा है I'm sure it is for the good of the overall industry थोड़ा जो भी redundancy कट जाएगा I'm pretty sure it'll work well हमारे उपर जो effect किरेगा I don't think there'll be any effect consolidation अगर होना है अगर effect होना है तो हमारे retail में होना है retail में मैं सोंच रहा हूँ consolidation से जादा हम जो step लिए June में उसका जादा effect रहेगा हम अभी first time Metplus brand के उबर 500 odd products release करें यह 500 of the fastest moving products है जो बोद chronic and acute disease के लिए you can use यह given that हम यह खुद बना रहें through contract manufacturing और हमारे को इसमें कोई manufacturing, marketing या retail, extra retail cost कुछ नहीं है हमारा ही खुद का retail है हमारा कुद का distribution है और marketing cost हमारा ही नहीं है so इसी कारण we are able to pass on a significant discount to customers so Metplus brand पे जो products है highest quality में बन रहें but 50 से 80% discount देते वे हम market में लाए है Hyderabad और rest of Telangana में इसका दो बहुत अच्छा acceptance था market में अभी हम देरे-देरे करके by October या October middle थक rest of the country करेंगे this I think more than the there is consolidation on the farmer manufacturing side but on our side I think this is the big thing to talk about definitely sir बहुत अच्छे से आपने समझाया अब थोड़ा diagnostics की बारे में समझना चाहूंगा because यहाँ पर काफी ज्यादा उतल पाथल जो है वो हो रही है particularly आप competition देख लीजे बाकी सब चीजे है अभी के क्या trends है revenues के क्या पर store अगर आप बता सकें और obviously अब थोड़े से centers वगरा जो हो मची और होने लगे है तो ऐसे situation में यहाँ पर क्या आपके expectations रहेंगे Diagnostics में दो चीजे है आप जब बोल रहे है competition बोच जादा है तो आप mainly pathology and biochemistry के बारे हैं बोल रहे है जहाँ पे बड़े-बड़े listed companies है जो franchisee के इस से hundreds of centers से उठाते हैं हमारा थोड़ा different है we are more dothi नहीं है हमारा तो integrated center है वेर radiology है और खासकर के बड़ा radiology है वेर MRI CT अगरा अगरा है इसमें investment बोच जाना है और returns भी दूसरे type के है they are not completely so हमारे इसमें competition कुछ नहीं है anyway that's the first point I want to make second हमारा model जो है यह subscription-based model है जहाँ पे लोग आके थोड़ा subscription amount insurance के तावर पे या whatever you want to call it they pay a small amount of fee beginning of the year में yeah whenever they start and for one year एक साल तक उनको 75% discount मिलता है सब test के पर so हमारा model यही था कि पूरा है थराबाद में full network लगा है और जहाँ से भी हो लोग subscription करीद के हमारा 75% discount use करके they should make their costs go down तो model हमारा है कि it depends on a lot of people becoming members of the overall you know business model out there so अगर आज के दिन हमारे पास एक लाग दस जार members है यह एक लाग दस जार से आगे बढ़के दो लाग तीन लाग जब होगा तब हमारा पूरा set होगा model खरके हमारा मानना है meanwhile anyway to explain it subscription fee पे करता है कस्टमर इसी से हमारा profit आता है जो 75% discount के बाद जो 25% पे करते है कस्टमर टेस्ट के लिए वो 25% से हमारा OPEX निकलता है operational expenses so वहाँ तक 25% discount should break even for the center यह तो हमारा ठीक से चल रहा है उतना मैं बोल सकता हूँ definitely आपने अच्छे से समझा है अब मैं आखरी सवाल थोड़ा सा drug price के जो regulations वगरा आजकल चल रहे हैं उसके उपर NPP-A के दवारा जो steps लिए जा रहे हैं क्या आपको लग रहा है इससे आपके margins वगरा पे कोई direct-indirect कोई impact आ सकता है नहीं NPP-A के इससे तो वो तो I mean already both कुछ कर चुके है I don't think there's anything more but हमारे margin पे effect किरना थोड़ा कम ही है I would say the effect is not going to be very high थोड़ा तो पढ़ता है अगर हमारा margin percentage दो same रहता है but 100 रुपी कर रहा है अगर 50 या 70 रुपी में आ रहा है तो we will make the same 20-25% on a lesser amount of money so वाईसा absolute margin में थोड़ा कम हो सकता है but हम यह देख रहे है कि market तो बढ़ते जा रहा है और mainly जितना NPPA का decrease है price उससे कई levels जादा हमारा खुद का decrease है where we're discount दे रहे हैं जैसा मैं आपको बोल चुका हूँ Metlus brand आपको जैसा है वो that sales at 50% to 80% discount that is much lower than what NPPA or anyone else sets anyway so we are seeing a lot of people coming to us to buy that medicine माहा पे हमारा मारा मारे इस intact both in absolute terms as well as in the actual gross margin so we see while pricing का फुद का पुरा government related रहे गा the market driven effect which is someone like us and I'm sure similar people like us as they will grow big they will also take advantage of this and खुद का contract manufacturing करके directly customer को पहुँचाएंगे जिससे customer को भी फाइदा होगा और retailer का भी फाइदा होगा so इसका effect में जादा रहता करें definitely इन सारे मुद्दों पर नज़र रहेगी sir बहुत बहुत शुक्री आपका हमारे sir जुनने के लिए और यह सारे जान करे जाने के लिए thank you thank you thank you अब्दों जादा होगा आपका होगा